किसान और प्रशासन के बीच में मुआवजे को लेकर के जो आंदोलन का रुख आज छियासीवें दिन अब उग्र हो गया है। लगातार आप देख सकते हैं, जरा देखिए गौर से, लाइव तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं kashish news पे कि किस तरह से आज यहाँ किसान उग्र होकर के पहुंचे हैं और उग्र होकर के आने के बाद यहाँ लगातार जिस तरह से आगजनी की घटना को अंजाम दिए हैं, निश्चित तौर पर पूरे तरह ये थर्मल पावर प्लांट निर्माण का स्थल है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कई वाहनों को लगातार दर्जन भर वाहन करीब करीब यहाँ बुरी तरह जला दिए गए हैं। प्लांट के कई यूनिट्स में यहाँ जिस तरह से लगातार आगजनी की घटना को अंजाम दिया गया है, निश्चित तौर पर आ, सामने दिखाना चाहेंगे, सहयोगी को कहेंगे जरा दिखाएं कि कैसे यहाँ खड़ी बाइक और अन्य जो वाहन थे उनको जला दिया गया है। लगातार Police की कई वाहनें यहाँ पर जली हुई हैं, पेट्रोल टैंक से लेकर के तमाम जो है जहां तक आपको नजर आएगा पूरी तरह थर्मल पावर प्लांट के अंदर अभी धुआं ही धुआं आपको देखने को मिल रहा होगा कि कैसे यहाँ किस तरह से आगजनी की घटना को उग्र होकर के स्थानीय लोगों द्वारा अंजाम दिया गया है। हालांकि कहा यह जा रहा है कि देर रात Police द्वारा बनारपुर गांव में जिस तरह की गांव के ग्रामीणों के साथ मारपीट की घटना को अंजाम दिया गया था, उसके बाद ये तस्वीरें आज सुबह ये सामने आया है कि किस तरह से ग्रामीण उग्र होकर के थर्मल पावर प्लांट निर्माण स्थल पर धावा बोल दिए और धावा बोल करके तमाम जो यहाँ की व्यवस्था है उसको पूरी तरह जला दिया गया। दर्जनों वाहनों में आग आगजनी की घटना की गई, वहीं सड़कों पर भी तोड़फोड़ किया जा रहा है, उग्र प्रदर्शन किया जा रहा है। kashish news आम जनों से यह अपील करता है कि किसी भी स्थिति में हिंसक न हो। आपको जो सरकारी स्तर पर मुआवजा मिलना है वो निश्चित तौर पर मुआवजे की राशि मिलेगी। प्रशासनिक स्तर के लोगों से पहल प्रारंभ कर दी गई है। अब देखने वाली बातें होंगे कि यहाँ पर जो इलाका है अभी पूरी तरह सुनसान हो गया है। थर्मल पावर दस हजार आठ सौ हजार करोड़ की लागत से करीब पचहत्तर सौ यहाँ मजदूर अभी जो काम कर रहे थे सभी के सभी यहाँ से निकाल लिए गए हैं, सुरक्षित निकाल लिए गए हैं। कुछ पुलिसकर्मी जख्मी हैं, कुछ ग्रामीण जख्मी हैं। हालांकि अब पूरे मामले में जिस तरह का ये सामने आ रहा है कि यहाँ पर तोड़फोड़ की घटना के बाद आप लगातार देख सकते हैं कि किस तरह से आगजनी से पूरी तरह ये प्रभावित हो चुका है इलाका थर्मल पावर निर्माण में जो कार्यरत थे लोग वो अब पूरी तरह अभी सुरक्षित हैं। लगातार यहाँ पर प्रशासन के लोग और अब ग्रामीणों के बीच में सीधी आर पार की लड़ाई जो ठनी हुई है, इसको संयमित करके कंट्रोल करने की आवश्यकता है। बबलू उपाध्याय, kashish news, Buxar.